नमस्कार, आप देख रहे हैं R P NEWS. पूरा विश्व जगत इस समय कोरोना वायरस नामक महामारी से जूझ रहा है। बड़े बड़े शक्तिशाली देश भी इस महामारी के चपेट में आ चुके हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में दूसरे नंबर का देश कहलाने वाला इटली भी इस महामारी की चपेट में आ चुका है और इस महामारी ने पूरे इटली को अपनी गिरफ्त में जकड़ लिया है। हिंदुस्तान में भी कोरोना वायरस धीरे धीरे अपने पैर पसारने शुरू कर दिए हैं। इस महामारी से बचने के लिए हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने देश में लॉकडाउन लगाया हुआ है ताकि इस महामारी से देशवासियों को बचाया जा सके। इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपील भी की कि इस लॉकडाउन के बीच हमारे देश का कोई भी नागरिक भूखा नहीं रहना चाहिए। इसलिए इस अपील को स्वीकार करते हुए लोहारू व्यापार मंडल के लोग दिन रात एक किए हुए हैं। उनका सिर्फ मकसद एक ही है कि कोई भी व्यक्ति मोहल्ले में, गली में, हमारे आस पड़ोस में भूखा नहीं रहना चाहिए। इसी के मद्देनज़र उन्होंने बीड़ा उठाया है। इस लॉकडाउन के बीच सारा कामकाज ठप है और लोग अपने अपने घरों में रहने को मजबूर हैं। घरों में बैठे ऐसा ही लोगों की मजबूरियों को ध्यान में रखते हुए ज़रूरतमंदों की मदद के लिए लोहारू व्यापार मंडल के समाज सेवी संगठन के लोग इन दिनों काफ़ी सक्रिय हैं और ज़रूरतमंदों को हमने देखा। लोहारू व्यापार मंडल के समाज सेवी लोग ज़रूरतमंदों को राशन सामग्री, भोजन के पैकेट उनके घरों तक पहुंचा रहे हैं, जैसा कि तस्वीरों में आप साफ देख सकते। और जब हमें इन समाज सेवी संगठनों के बीच जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ तो हमें बताया गया कि यह संगठन के लोग उस दिन से दिन रात एक किए हुए हैं जिस दिन हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया था। समाज सेवी संगठन के लोगों ने हमें बताया कि जिस दिन प्रधानमंत्री जी ने ये कहा था कि कोई भी नागरिक इस आपदा की घड़ी में भूखा नहीं रहना चाहिए, उसी दिन से इस समाज सेवी संगठन के लोगों ने अपने प्रधानमंत्री जी की बातों का प्रण ले लिया था।
मेरी ज़रूरत कोनी थम आओ आगे।
उसी दिन से इस संगठन के लोग दिन रात गरीब लोगों के लिए एक किए हुए हैं, जैसा कि तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं। यह संगठन पैकेट और भोजन और अन्य सामग्री भी उनके घरों तक पहुंचा रहा है। छोटे छोटे बच्चे किस तरीके से भोजन लेने के लिए आतुर हैं। और यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, किस तरीके से व्यापार मंडल के समाज सेवी लोग भोजन बनाने में और भोजन को पैक करने में व्यस्त हैं। मकसद सिर्फ एक है कि कोई भी नागरिक इस आपदा की घड़ी में भूखा नहीं रहना चाहिए था। आपको बता दें, इस संगठन की कार्य प्रणाली को, इस संगठन के लोगों के भोजन बनाने की व्यवस्था को लोहारू एसडीएम महोदय जी और थाना प्रभारी लोहारू ने भी इनकी कार्य प्रणाली को, इनकी भोजन की व्यवस्था को देखकर इनकी सराहना भी की थी। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से संगठन के लोग झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोगों के बीच जाकर के खाना और अन्य सामग्रियां बांट रहे हैं। आपको बता दें, यह संगठन दिन रात एक किए हुए है और संगठन के लोगों ने कहा कि गुजरात से अन्य राज्यों से जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं उनके लिए वो दोनों समय उनके घर तक पहुंचकर पहुंचाकर भोजन और सामग्री दे रहे हैं ताकि किसी प्रकार की उनको समस्या न हो। तस्वीरों में आप देख रहे हैं कि भोजन वितरण करने का जो कार्य है वो लगातार जारी है। जब हम वहां पहुंचे तो संगठन के लोगों ने हमें बताया कि हम इस भोजन वितरण को लेकर पब्लिसिटी नहीं करना चाहते और हम नहीं फ़ोटो खिंचवाने में विश्वास रखते हैं, लेकिन हमारे स्पेशल आग्रह पर उन्होंने हमें वीडियो फुटेज लेने के लिए कहा। उसके बाद ही हमने ये कार्य जारी किया। हम समाज को बताना चाहते हैं कि इस प्रकार के लोग जो समाज के लिए दिन रात एक किए हुए हैं, अन्य जो सामाजिक संगठन हैं उनको भी लोहारूव्यापार मंडल के समाज सेवी लोगों से प्रेरणा लेनी चाहिए। उनको भी ये प्रण लेना चाहिए कि कोई भी नागरिक उनके क्षेत्र में भूखा नहीं रहना चाहिए। वाकई में हृदय को विदारक कर देने वाली यह तस्वीर और एक हमें ये प्रेरणा भी देती है कि आपदा की घड़ी में हमें एक दूसरे के काम में आना चाहिए, उनको किसी प्रकार का दुख नहीं होना चाहिए। इन बातों का प्रण हमें लोहारूव्यापार मंडल से लेना चाहिए। और जब हमने इस गरीब महिला को पूछा कि लोहारूव्यापार मंडल के लोग आपको घर घर तक खाना परोस रहे हैं, दे रहे हैं, आपकी राय क्या है, तो उन्होंने बड़ी बेबाक तरीके से राय रखी। आइए आपको उनकी राय सुनाते हैं। जो भोजन दिया जा रहा है संस्था के द्वारा, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत बढ़िया लग रहा है जी।
ये रोज रोटियां देते हैं आपको?
हाँ शाम सुबह डेली बढ़िया देते जाते हैं।
कोई किसी प्रकार की परेशानी नहीं है?
नहीं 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 कोई परेशानी नहीं है।
तो क्या कहना चाहोगे संस्था को आप, जो काम कर रही है, दिन रात एक कर रही है गरीबों के लिए निःशुल्क?
गरीबों के लिए करे बढ़िया धन्यवाद है आपका बढ़िया खाना पहुँच रहा है। टाइम टू टाइम डेली खाना।
दोनों टाइम आ जाता है।
हाँ।